आपका स्वागत है एक बार cricplex पे। जी हाँ, इस वक्त मैं हाजिर हूँ एक बहुत ही बेहतरीन मैच लेकर ग्रुप सी का और इस T20 world cup का ये 26वां मैच है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त West Indies और New Zealand के बीच का एक बहुत ही शानदार मैच। ये मैच वैसे तो देखा जाए तो ये West Indies में है और ब्रायन लारा क्रिकेट स्टेडियम है, जो कि पहली बार इस T20 world cup का पहला मैच वो होस्टिंग करेंगे। वैसे इस ग्राउंड पे चार मैच है, लेकिन ये मैच बहुत ही शानदार मैच है और इस मैच की सबसे खास बात है कि West Indies ने अब तक दो मैच खेले हैं और चार अंक के साथ वो पॉइंट टेबल में टॉप में है। हालांकि इसके अलावा आप देखें तो New Zealand अपना पहला मुकाबला अफगानिस्तान से एक बहुत ही बड़े मार्जिन से यानी कि तिरासी रनों से हारी थी। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये मैच वैसे देखा जाए तो New Zealand के लिए बहुत ही ज़्यादा उनके नज़रिए से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैच में टूर्नामेंट में बने रहना है तो ये मैच उनको जीतना ही होगा। अदरवाइज़ अफगानिस्तान इसी ग्रुप में है, उन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, अब तक वो दो मैच जीतकर दो मैच जीतकर चार अंक पे हैं। तो ये देखने वाली बात होगी कि West Indies जिन्होंने अपना पहला मुकाबला जो खेला था वो बहुत ही एक आसान सी जीत हुई थी उनको, और दूसरे मुकाबले में युगांडा को उनतालीस रनों पे उन्होंने रोका। और ये इस T20 world cup का ही नहीं, all over T20 world cup का सबसे छोटा स्कोर है। अकीला हुसैन ने उस मैच में अच्छी बॉलिंग की थी, पांच विकेट लिए थे। हालांकि इनके पास अल्जारी जोसेफ हैं, रसल फॉर्म में आ गए हैं और कहीं ना कहीं मैं समझता हूं कि रोस्टन चेस भी कई बार हम बॉलिंग में उनको देख लेते हैं। पैक है ये टीम। batting के नज़रिए से आप देखें तो निकोलस पूरन है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस उनका भी रहा है, चार्ल्स है और इसके अलावा आप कह सकते हैं कि रसल कई बार मैचों में उलटफेर करने के लिए जाने जाते हैं। दूसरी तरफ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि New Zealand की जो बॉलिंग रही है उतना ज़्यादा प्रभावित नहीं किया है अब तक उन्होंने अपनी जो बॉलिंग है। Trent Boult दुनिया के बहुत ही खतरनाक गेंदबाज हैं, आप जानते हैं कि उन्होंने आईपीएल में बड़ा कमाल किया है, लेकिन वो फॉर्म इस T20 world cup में नहीं नजर। मैट हेनरी हैं, हेनरी की भी बॉलिंग बहुत ज़्यादा खासा प्रभाव नहीं कर पाई है। फर्गुसन, लॉकी फर्गुसन को आप जानते हैं कि एक बहुत ही अच्छे तेज़ गेंदबाज हैं, तो उनको भी इस टूर्नामेंट में कहीं ना कहीं थोड़ा सा मैं समझता हूं कि अच्छी बॉलिंग करना होगा अपनी टीम New Zealand के लिए। मिचेल सेंटनर जो कि स्पिन अटैक है और स्पिन अच्छी करते हैं, लेकिन उनका भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा नहीं रहा है। तो देखने वाली बात होगी कमबैक करना कितना ज़्यादा होगा कठिन उनके लिए, ये बड़ी बात होगी। और batting में आप कह सकते हैं वहाँ पर फिल एलिन के अलावा कॉनवे, फिलिप्स और मैं समझता हूँ कि डैरिल मिचेल, ये बड़े नाम है, Kane Williamson. तो इन नामों के चर्चा तो आपने कई बार सुनी होगी, लेकिन batting में वो रन आना बाकी है। अफगानिस्तान के खिलाफ ये टीम कोलैप्स कर गई थी और ये T20 world cup बहुत अच्छा जा रहा है क्योंकि हर एक मैच इंपॉर्टेंट हो रहा है, हर एक ग्रुप में कांटे की लड़ाई है। आप देख सकते हैं ग्रुप में पाकिस्तान को थोड़ा सा जूझना पड़ रहा है super 8 में जाने के लिए। ऐसा ही हर एक ग्रुप में है और यही तो खास बात है इस बार T20 world cup की। West Indies को होम ग्राउंड का फायदा मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन New Zealand भी मैच में कमबैक करने के लिए जानी जा सकती है और ये कर सकती है। उम्मीद करते हैं पहली बार इस ग्राउंड पर इस World Cup का मैच होने जा रहा है। वैसे देखा जाए तो पहले इस ग्राउंड पर अच्छे हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलते हैं पिच की कंडीशन के साथ में। उम्मीद करते हैं दोनों टीमें बेहतर प्रदर्शन करेंगी और cricplex पर इस मैच का हम लाइव अपडेट लेकर हाजिर रहेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।